नमस्का दोस्तों केसे हैं सब लोग दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंद्रा गांधी ग्रज जोती ओजना के बारे में जैसे कि आप सभी लोग को पता होगा कि अभी जो वर्तमान की सरकार आई है वह है सिवराज सिंग जी की मतलब अपना मुख्य मंत्री है जो हो गया था ठीक है दोस्तों दोस्तों अभी नई स्किम चालू की गए है जिसके अंतरगत आपको अपना विजली बील मात्र सो रुपे आएगा इंद्रा गांधी ग्रज जोती ओजना पहले की चल रही है उसमें नहीं अपडेट आया है आपका जो विजली बील होगा आप डारेटली उनली पूरे महिने का सो रुपे ही बरना पड़ेगा ठीक है दोस्तों दोस्तों इसके लिए आपको आवेधन किसे करना है मैं आपको तरीका सिखाऊंगो कि आपको आवेधन किस तरीके सकना है पहले मजदूरों को देखते हुए सरकार ने इस योजना के प्रावाजी लोग थे उनका जो बील होता था वो 200 रुपे कर दिया गया था अब आपको अपना जो बीदली भीले मात्र सो रुपे ही भरना पड़ेगा आपको इस योजना में किसे अपलाई करना है तो इस वीडियो को इन तक देखना है और दोस्तों आप हमारे चैनल पर तो अचलक करेजिए और विद威 को लाइक K tolerate देखना मोगा थान के सिकना और सी शुतियों को समझना 2019 को लोज की हुई थी और हाली में इसमें कुछ परिवर्तन किये गए हैं इस योजना के लिए सरकार कुल 2200 करोड रूपे खर्च कर रही है इस योजना के तहट आपको लाप भी मिलेगा अगर आप 151 यूनिट से कम पिजली खर्च करते हैं 100 यूनिट तक बिजली खर्च करने पर केवल 100 का भुक्तान करना पड़ाएगा मतलब 100 का भुक्तान करना पड़ाएगा अगर किसी उपवक्ता का 100 से 1500 यूनिट बिजली खर्च होता है तो उनके यूनिट सामान्य दर से गिने जाएंगे मत्यप्ते सरकार नहीं सोजना में SCO और ST वर्ग के लोगों को भी सामिल किया है इस वर्ग के लोगों की बिजली की खर्पत अगर 30 जून तक होती है तो उन्हें 25 रुपे भरने होंगे और बिल हर महिने ना आकर 4 महिने में एक बार आएगा राज्य सरकार की अपच्छा है कि इस सोजना के चलते लोग सो से अधिक सो यूनिट से अधिका बिली की खपत नहीं करेंगे इससे लोगों कालाब भी होगा और राज्य सरकार की बिजली भी बचेगी आपको अब मैं बताने वाला हूँ एमपी गरा जोती स्कीम न्यू अपडेट मतलब इसका जो न्यू अपडेट है आपको बताता हूँ इंद्रा गांधी जोती ओजना से पहले मध्यपदेश में 100 यूनिट विजली खर्च करने पर 634 रुपे का बिल आता था यह बदल कर क केवल 100 रुपे हो गया अर्था सरकार द्वारा 534 की सब्सीडी दी गई है मतलब 534 रुपे की आपको सब्सीडी दी गई है यह जना से पहले 500 यूनिट विजली खर्च करने पर 988 रुपे का बिल आता था अब 500 यूनिट विजली की खपत पर केवल 304 रुपे का बिल इसके बाद आपको दिखा दे रहा है इंद्राग्र जोती यूजना MP की पातरता ठीक है दोस्तों सबसे पहले आपको पहली पातरता बताता हूं यह यूजना मद्यप्रदेश सरकार ने सुरुक की है कि मद्यप्रदेश में रहने वाले लोग ही इस यूजना का पाइदा उ योजना और जन कल्यान संबल योजना के लाबारती भी इस योजना में सम्मिलित हैं पुरानी योजनाओं को बंद कर दिया गया है ठीके दोस्तों दोस्तों इसके लिए आपको आपको नीचे रिखा दे रहा है इंद्रागरा जोती योजना मद्यपदेश आवेदन के लिए समय को जरूरी दस्तावेज में बीना दस्तावेज के आप य तो फास्ट पाइंट बथा हूं पहτ पात्त्र लाबारती को पहचान पत्र के रूप में ड्राइविंग लाइसेंस आधार काड या वाटर आईडी की फोटो कापी जमा करानी होगी आपको सेकंड पैंट दिखाई दे रहा है बिजली बिल अनुक्रमांग संख्या आवेजन करते समय आपको अपने बिजली बिल की अनुक्रमांग संख्या से जुड़ा दस्ताव जमा कराना होगा इसमें भाईशम आने वाले बिजली बिल पर नई दरों के मुताबि भुक्तान रासी अंकित की जाएगा आपको थर्ड पैन बताता हूं मध्यपदेश निवासी पहचान पत्र इस उजना का लाब उठाने के लिए आपको मध्यपदेश का निवाशी होना करानी होगी अब हम बात करते हैं इंद्रा घ्राजोति योजना एपलाय मतलब ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन फॉर्म 2020 आपको इसमें फॉर्म कैसे अपलाय करना है लोगों का काम आसान करने के लिए सरकार ने उनलाइन आवेदन पत्र निकाले हैं जैसे कि आप देख सकते हो ओनलाइन आवेदन पत्र निकाले हैं यह आपको एक वेब पेज ओपन करा हुआ दिखाई दे रहा है यह वेब पेज है ठीक है दोस्तों आपको सबस्पेले मैं बताता हूं आपको फस्ट पायंड बताता हूं मत्यपदेश के लोग इस योजना के लिए तैयार हो गए हैं आधिकारिक वेब साइट पर जाकर आवेदन दे सकते हैं जो कि आपको आपको पहले भी पता होगी या नहीं हो तो यहां से मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगा वहां से विजिट करना है इस पेच पर आपको योजना से संबंदीर फाम मिलेगा लगे आप जो जानकारी दे रहें बिलकुल सही हो अन्यत आपका फाम सुईकार नहीं किया जाएगा में जरूरी दस्तावेजों से जूड़ी जानकारी बिल्कुल सही होनी चाहिए इंद्रागर जोतियोजना के लाबारती योग के रिस्ट में अपना नाम या नहीं वहां भी आप अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर पता कर सकते हैं मैं बताऊंगा इंद्रा ग्रह जोती हो जना की सूची मतलब अपको सबस्रे पहले मैं अपनी प्रोस्रेश बताता हम सब ल haircut मैं नाम देखने के लिए इस लिंक में एई यही यह भी लिंक अपनी description box मी देऊंगा जो आपके सामने लिकी हुई है इसको description box मेंसे मीवास पर इसे जाकर इसपस पर खुलने के बाद जो पेज खुलेगा उसमें आपको रिवा जावलपूर और सागर रिजन में छेत्र अपना चेत्र चैन करना है उस पर क्लिक करने के तुरंद बाद एक फाइल आप के फोन या कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगी उसे खोल कर अपना नाम उसमें आसानी से ढूंड पूंड कीविसां जगेए थि कंस्क्राइब अस्युक्त लेए कि सब्सक्राइब हों सब्सक्राइब कर दो तक कि सब्सक्ण सर्क भाइब कर देए